हे दोस्तों, वेलकम बेग, तो आज के इस वोडियो में हम सिखेंगे कि सेंटर लाइन में साथ की हेल्ट से क्उांत्य रिष कैसे केल्प्राइंट की जाती है किसी पर्टिकुलर स्ट्रक्शर के लिए जब उस ठ्रक्शर के इंदर जंकशन हो तो उस type के structure के लिए हम कैसे quantities calculate करते उसे हम इस video को तो पूरा detail में समझेंगे क्योंकि last video में हमने एक simple type का numerical problem सुल गया था इसलिए इस video में थोड़ा different type का numerical problem सुल करेंगे with the help of centerline method इसलिए इस video को पूरा end तक देखना तब ही आपको अच्छे से समझ में आएगा कि जब हमार पास किसी structure में number of junction होते तो उसे हम कैसे solve करते है centerline method के health से तो अभी हम इस video को continue करते हैं और सबसे पहले इस से related question पढ़ लेते हैं calculate the quantities of following items by using centerline method first earth work in examination in foundation second lime concrete in foundation third brick work in foundation plinth and superstructure तो हमें क्या करना है जो हमें drawing की वन है उसके लेमें कुछ quantities के लिए करना है कुछ particular works के लिए और उसके लेमें कौनसी method का यूज़ करना है centerline method का हमें use करना है तो same यही problem हमने long wall short wall method से भी solve किया था तो उस method से जो हमें इस work की quantities मिली थी same way quantities हमें मिलने वाली है इसी method की health से तो आप जाके उन्हें compare कर सकते हो अगर आपने मेरा वाला वीडियो नहीं देखा है तो उस वीडियो की link आपको नीचे description में देखने मिल जाएगी और अगर आपको समझना है कि centerline method का होती है तो उसे भी में already explain कर चुका हूँ तो अगर आपने वाला वीडियो भी नहीं देखा है तो उस वीडियो के link आपको नीचे description में देखने मिल जाएगी तो सबसे फिले हम देख लेते हैं जो drawing हमें कीवान है उसमें क्या क्या हमें शोर रहा है यह drawing में आपको already explain कर चुका हूँ मेरे long wall short wall वाले वीडियो के अंदर तो जो हमें plan given है उसके अंदर आपको 2 room show हो रहे होंगे जिनकी size कितनी है 4 meter by 6 meter और जो हमारे wall की थिकने से हो कितनी 30 cm किये और उसी plan के लिए हमें foundation plan भी show रहा होगा जिसके drawing आपको यहाँ पे show हो रहे होगी जिसमें जो foundation base है उसकी जो भीथ है उसके कितनी 1.10 meter यहाँ पे आपको number of footing दिये यहाँ पे आपको 3 footing show हो रहे होगी यहाँ पे आपको देखने मिल दियोगी planth wall यह आगे हमारा ground level ground level से below जो हमारा foundation है उसकी height कितनी है 0.80 meter जो हमें कहाँ पे help पूल होगी excavation के लिए यहाँ गए हमारे main wall जिसकी thickness कितनी है 30 cm और height कितनी है इसकी 3 meter यह सारे basic dimension आपको देखने मिल रहे होगे इस drawing के अंदर तो last question हमने solve किया था centerline method की help से तो उस question में आपको windows, door और junction नहीं देखने मिलेते लेकिन इस drawing में आपको windows भी देखने मिल रहे है door भी देखने मिल रहे है और junction भी देखने मिल रहे है तो इसे हम कैसे solve करेंगे इसे भी हम समझ लेते है तो सबसे पहले हम क्या करते है जो हमारे longer side की wall है, उनकी हम center to center length calculate करेंगे, then जो हमारे shorter side की wall है, उनकी हम center to center length calculate करेंगे, then end में हम क्या करेंगे, सारे walls की center to center distance को add करके हम total center line length calculate कर लेंगे, तो हमें total center line length के से मिलेगी, हम क्या करेंगे, इन सभी walls की center to center distance calculate करेंगे, उसके साथ हम partition wall की भी center to center distance calculate करेंगे, और इ इससे मैं विलाएगी टोटल सेंटर लाइन लेंद, तो जो लोंग वोल आएगी उसके सेंटर तो सेंटर लेंद कैसे आएगी, मैं आपको अल्रडी बता चुक हुआ हम कैसे कल्कुलेट करते हैं, तो वो कितनी आ रही है, 4 प्लस 0.3 प्लस 4, 0.3 का हाब बोत एंड के लिए, त वो कितनी आ रही टोटल, 8.60 मीटर, और जो शोर्टर साइट की वोल है, यौनी जो मैं शोड़ वोल है, उसके सेंटर तो सेंटर डिससेंट कीतनी आ रही, 6.30 मीटर, तो जो हमारे टोटल सेंटर लाइन लेंद आएगी, सबसे बेले हम हम हहां से यहां तक कि सेंटर लाइन calculate करेंगे then is or key then is or key then same इसी side से और पिर जो मारे partition wall है उसकी length को भी हम इसके अंदर include करेंगे तो जो मारे shorter side wall है वो कितनी 3 है और जो मारे longer side wall है वो कितनी 2 है तो हम क्या करेंगे directly जो मारे long wall की center to center distance हाई उसमें 2 का multiply कर देंगे और जो हमाई short wall की center to center distance आई उसमें हम थरीका multiply कर देंगे and जो दोनों walls की length आएगी उसे हम add कर देंगे जिससे में मिलेगी total center line length तो जो हमें total center line length मिलेगी वो कितनी मिलेगी उसे मैंने यहाँ पर no down किया हुआ है soul गर के वो कितनी आ रही है 36.10 meter यह आ गए हमापको total center line length अब बारी आती ही number of junctions की तो यहाँ पे आपको number of junction कितने देखने मिल रहे है जहाँ पे आपको T बना हुआ देखेगा वो ही क्या होगा मारा junction तो यहाँ पे आपको एक junction यहाँ पे देखने मिल रहा होगा और एक junction आपको यहाँ पर देखने बल रहा होगा तो हमार पस number of junction कितने आगए 2 number of windows कितने आगए 4 और number of door कितने हैंगे 2 तो अब हमार पस number of junction आगए total centerline length आगई अब हम क्या करते है measurement sheet बनाना start करते है तो सबसे बिले देख लेते हैं earth working exhibition यहाँ पर एक और बात ध्यान रखना है जब भी हम centerline method से solve करेंगे question को तो उसमें जो number आएंगे particular item के वो हमेंसा 1 ही आएगा यह बात आपको यहाँ पर ध्यान में रखनी है आप यहाँ पर जो length होगी उसमें आपको थोड़ा changes देखने मिलेंगे क्योंकि यहाँ पर हमारे पास number of junction है तो जब भी junction आएंगे तो जो centerline length होगी उसमें कुछ changes देखने मिलेंगे तो मैंने आपको बताया था जब भी हम centerline method का use करते और हम किसी particular work के लिए या particular item के लिए quantity calculate करते तो उसके लिए जो length होती है वो कैसे measure करते वो particular item के लिए जो length आएगी उसका measure करने का formula क्या होता है total centerline length minus number of junction into half of width of an item यानि जिस item के लिए हमें calculate करने ये length उस item की जो width रहेगी उसके half में हम किसका multiply करेंगे number of junction का और उसे हम किस में से deduct कर देंगे total centerline length में से जिससे हमें मिल जाएगी उस particular work या item के लिए length तो देख लेते हूँ length कितनी आ रहे हमें पता है हमें total centerline length कितनी है 36.10 meter और number of junction कितनी है 2 तो हमने formula में सारी value put up की 36.10 meter minus 2 into half of width जो हमारा earths working examination है उसकी limit कितनी है 1.10 meter उस width का हम hop लेंगे और उसमे number of junction का multiply करेंगे देन उसे हम deduct कर देंगे 36.10 में से तो जो हमारे earths working examination है उसके लेंद आ रही है कितनी है 35 meter यह आगे हमें पर पास 35 meter length जिसे मैं यहाँ पर remark में भी लिखा हुगा क्येसे मिली हमें length तो यह आगे हमें पास 35 meter length उसकी विताएगी 1.10 meter और height कितनी आएगे हमारे earths working examination की 0.80 meter तो अब हम क्या करेंगे इन सभी का हम आपस में multiply करेंगे जिसे में मिल जाएगी earth working examination की quantity तो earth working examination की quantity कितनी आ रही है 30.80 cubic meter अब से हम हम देख लेते lime concrete and foundation number आएगा 1 length उतनी रहेगी क्योंकि जो हमारा foundation base है उसकी width भी से हम इतनी ही है तो इसकी length आगी 35 meter वो length हमें कैसे मिली उसे हाँ पे मैंने note down किया हुआ है width आगी 1.10 meter height आगी 0.25 meter तो उसकी quantity कितनी आ रही है lime concrete and foundation की 9.63 cubic meter next देख लेते हम brick working foundation and plane तो first step footing के लिए number आएगे 1 length आएगी 35.20 meter ये length हमें कैसे मिलेगी उसे मैंने हाँ पे remark में note down किया हुआ है तो यहाँ पे आपको remark में देखने मिल रहा होगा जो मैं total center line length है उसमें से हम क्या करेंगे number of junction into half of width माइनस कर देंगे जिससे में मिल जाएगी इस work के लिए length तो length कितने आएगे 35.20 meter width आएगे 0.90 meter, height आएगे 0.20 meter तो quantity कितने आएगे 1st step footing की 6.3k cubic meter second step footing के लिए length आएगे 35.50 meter उसकी width आएगी 0.60 meter और जो उसकी height आएगी 40.20 meter तो quantity कितनी आएगे 4.26 cubic meter third step footing उसके लिए number हमें सा वन ही आएंगे length आएगी 35.60 meter, width आएगी 0.50 meter और height आएगी 0.15 meter, quantity कितनी आ रही है, 2.67 cubic meter, और next आएगा हमारा plinth wall, उसके लिए number आएगे 1, length आएगी 35.70 meter, जो में मिलेगी यहां से, जिसे मैंने यहां पे solve किया हुआ है, formula में आपको सारे value put करनी है, और आपको मिल जाएग आएगी इसके लिए length, then width आएगी 0.40 meter और height आएगी 0.75 meter, तो उसकी quantity कितनी आ रही, plinth wall की 10.71 cubic meter, तो इस सारे works के total quantity कितनी आ रही, जो हमारा brick work in foundation and plinth में होगा, उसकी total quantity आ रही है, इन सारे works के जो quantity आए, उनस अभी हम समिशन कर देंगे, जिससे में मिल जाएगी इस particular work क total quantity, तो total quantity कितनी आ रही है, 23.98 cubic meter, यह आ गए हमरा पास total quantity for brick work in foundation and plinth, next देख लेते हम brick work in superstructure, तो उसके लिए जो number आएगे, वो आएगे 1, brick work in superstructure के लिए, उसकी length आएगी 35.89 meter, वो हमें कैसे मिलेगी, जो हमें total centerline length थे, उसमें सम्क्या करेंगे, जो हमारे brick work in superstructure के जो भी से, उसकी हाप में हम क्या करेंगे, number of injection का multiply करेंगे, और उसे हम total centerline length में से deduct कर देंगे, जिससे में मिल जाएगी इस work के लिए length, तो इस work के लिए length हमें यहां से मिले कितनी आई, 35.80 meter, उसकी विताएगी 0.30 meter, hide आईगी उसकी 3 meter, इन सभी आपस में multiply करेंगे, जिससे में मि आने उसमें आपको door और windows भी show हो रहे होंगे, तो जहाँ पे हम door और windows प्रवाइट करेंगे, वहाँ पे हम brickwork नहीं करेंगे, तो उतना portion हमें deduct करना पड़ेगा, तब ही जाके हमें actual content है मिलेगी brickwork in superstructure के लिए, तो हमारा पस number of door कितनी है 2, और window कितनी है 4, जोकि आपको इस drawing में देखने मिल रहे होगी, तो अब हमें क्या deduct करना है door opening और window opening, अगर आप lintel प्रवाइट करते हो, तो लintel के लिए आपको deduction करना पड़ेगा, और अगर आप lintel नहीं प्रवाइट करते हो, तो उसके calculation की आपको कोई need नहीं पड़ेगी, तो सब सब बिले हम देख लेए door opening, number of door हमाल पास 2 है, जो हम door की size है, उसे हम regular लेके चल रहे है, 1.20 meter by 2.10 meter, width आएगी 0.30 meter, यानि उसकी length आएगी 1.20 meter, और उसकी width आएगी 0.30 meter, और height आएगी 2.10 meter, उसके लिए quantity कितनी आ रहे है, 1.51 cubic meter, same windows के लिए number 4, और windows की size हम यापे लेके चल रहे है, 1.20 meter by 1 meter, यानि length 1.20 meter, width 0.30 meter, और height आएगी 1 meter, तो उसकी quantity कितनी आ रहे है, deduction के लिए 1.44 cubic meter, अब जो length आते है, उसे में मेरे recent video में explain कर चुगा हूँ, जहाँ पर हमने इसी question को long wall, short wall method सा solve किया था, तो उस video में आपको समझाय था कि length आएगी, उसे हम क्या करेंगे, उसे हम क्या करेंगे, ब number of doors भी कितने 2 है, उसकी length कितनी आगी 1.50 meter, वह हमें कैसे मिलेगी, जो मेरे door opening की length है, उसमें क्या करेंगे, बोथ end पर 15 cm की bearing add कर देंगे, जिससे में मिलेगी lentils की length, तो lentils की length कितनी आ रहे है, 1.50 meter, यानि इसमें 30 cm हमने add किया, उसकी विताएगी 0.30 meter, और जो lentils की thickness तो उसकी quantity कितनी आ रहे है, 0.14 cubic meter, same length over windows number 4, length कितनी आएगी 1.50 meter, width आएगी 0.30 meter, और height रहेगी 0.15 meter, quantity कितनी आ रहे है, 0.27 cubic meter, अब हम क्या करेंगे, इन सारे openings की quantity को हम add कर देंगे, जिससे में मिलेगी total quantity for deduction के लिए, तो total quantity कितनी आ रहे है, deduction के लिए, 3.36 cubic meter, या आगे हम total quantity for deduction के लिए, इस quantity को हम क्या करेंगे, जो हमरे पास brickwork की quantity है, उसमें से हम deduct कर देंगे, जिससे में मिल जाएगी actual quantity for brickwork in superstructure के लिए, तो brickwork in superstructure की जो actual quantity आ रहे है, 28.86 cubic meter, या आगे हमरे पास actual quantity for brickwork in superstructure, same इतनी quantity हमें मिली थी, जब हमने इसी question को long wall, short wall method से solve गया था, तो आप मुझे comment करके जुरूर बताना कि आपको कौनसी method ज्यादा easy लगी, और कौनसी method से आपका calculation जल्दी हो गया, यानि कम time किस में लगा, आप मुझे comment करके जुरूर बताना, और आपको कौनसी method अच्छी लगी, एभी आप मुझे comment करके जुरूर बताना, अगर आपने मेरा long wall short वाला वाला वीडियो देखा हुआ है तो उसे आप compare कर सकते हो वहाँ पे भी आपको सेम यही content देखने मिलेगी इन सभी works के लिए तो आज के इस वीडियो में बस इतना ही आयूप आपको वीडियो समझ में आ हो तो अगर वीडियो आपको समझ में आ है और वीडियो आपके ल मिल सके तो मिलते हैं नेक्स वीडियो में जब तक आप सभी अपना ध्यान रखना thank you so much